हेलो गाइस, जैसा आप देख सकते हैं आज हमारे पास M I Note ten Pro एक हैंडसेट है और इसमें साउंड प्रॉब्लम है। जैसे कि आप देख सकते हैं ऑडियो नहीं आ रहा है। तो इसको कैसे रिपेयर कर रहे हैं लाइव देखिए आप। ये जो हैंडसेट है इसमें डिफ़ॉल्ट फॉल्ट होता है सॉक का, जो कि सिस्टम ऑन चिप हमारा सी पी यू होता है। तो वो हैंडसेट पूरी तरह से फ्रेश है, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, कोई काम किया हुआ नहीं है। फर्स्ट टाइम हमें ही रिसीव हुआ है, तो इसको वन टाइम में हम रिपेयर करेंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं बोर्ड पूरी तरह से फ्रेश है, कोई काम किया हुआ नहीं है। तो सबसे पहले कटर से हम सारी शील्ड जो लगी हुई है सी पी यू के ऊपर उसको कट कर लेते हैं। जैसा कि यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे सी पी यू के ऊपर जो जाली लगी होती है, जो पतरा लगा है, उसको हम कटर से कट करेंगे। हालांकि हीट से भी आप निकाल सकते हैं। तो उतना ही आपको कट करना है जितने में आपका सी पी यू आराम से निकल जाए। आसपास के कंपोनेंट का ध्यान रखना है, कोई कंपोनेंट मिसिंग या मिसप्लेस नहीं होना है। और सी पी यू यहाँ पर कटर से डैमेज नहीं करना है आपको, बहुत ध्यान से आपको ये काम ईजिली शील्ड को रिमूव करना है। S M seven one five zero C P U लगा है इसके अंदर और ये ब्लैक पेस्टेड ग्लू होता है इसके अंदर, बहुत ही रबर जैसा ग्लू होता है और इस कारण ये ज़्यादातर ड्राई सोल्ड हो जाता है सी पी यू। और ड्राई सोल्ड होने के कारण आपको इसे रिबॉल करके वापस से लगाना है। तो इस वीडियो में लाइव हमने स्टूडेंट के साथ प्रैक्टिकल ये काम करके स्टूडेंट को दिखाया है। हालांकि जितनी भी चीज़ें होती हैं लाइव स्टूडेंट के साथ प्रैक्टिकली बताते हैं। ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों यहाँ पे हम ट्रेनिंग देते हैं। और अगर आपको हैंड स्किल का काम आता है, आपको फॉल्ट फाइंडिंग ईजी वे में सीखनी है, नेटवर्क सेक्शन ईजी वे में बनाना है, shorting, dead mobile, power boot sequence, working of C P U, requirement of C P U, power of requirement, requirement of D C to D C, fake charging, slow charging, charging नहीं बढ़ रही है, सी पी यू पोर्ट नहीं बना रहा है, स्विचिंग लेके छोड़ रहा है, डी सी की समझ नहीं है आपको, सिक्स पोर्ट स्कीमेटिक की समझ नहीं है आपको, तो हमारा कोर्स ऑनलाइन ज्वाइन कर सकते हैं। छः महीने तक आपको वीडियोस मिलते रहेंगे एप्लीकेशन के थ्रू। प्ले स्टोर में आपको एप्लीकेशन मिलेगा जहां पर आपको सारा वीडियोस मिलता रहेगा। और लाइव हमारी दस क्लासेस होती है फिरोज सर के साथ, जिसमें आपको दस क्लासेस में सारा एडवांस सारा कुछ काम सिखाया जाएगा। तो शील्ड यहाँ पर रिमूव कर लेते हैं।
बहुत ध्यान से करना है आपको। आसपास ट्रैकें होती हैं, ट्रैकें अगर मिस हो जाए तो कैमरे का इशू आ सकता है, फिर ऑडियो का तो ऑलरेडी प्रॉब्लम है ही इसमें, फिर ग्राफिक भी आपका जा सकता है। बोर्ड आपका डैमेज नहीं होना है, ध्यान रखें। तो यहाँ पर शील्ड कट करेंगे और शील्ड कट करके सी पी यू के आसपास का जो ग्लू है सबसे पहले उस ग्लू को रिमूव करेंगे, फिर सी पी यू को हम लिफ्ट करेंगे। तो चलिए इतने में हमारा सी पी यू आराम से हम लिफ्ट कर लेंगे। और मैं जो हैंडल यूज़ करता हूँ, दो हैंडल ज़्यादातर यूज़ करता हूँ। इसमें वुडन के हैंडल्स आते हैं जिसका बॉक्स भी आता है, उसमें आपको दो हैंडल्स मिलते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं जो हैंडल यूज़ करता हूँ वो भी आपको बता दूंगा अभी। साइड ग्लू कट करने के लिए वुडन का हैंडल हम यूज़ करते हैं और उसे आपको सबसे पहले ये देख सकते हैं, ये वाले हैंडल से आपको साइड ग्लू फर्स्ट कट करना है। तो eight sixty seven D W plus मैं यूज़ कर रहा हूँ यहाँ पर। तो आपको इसमें दो सौ पचास हीट रखनी है, एयर दो से तीन रखनी है और चारों साइड से पी सी बी को घुमा घुमा करके ये ग्लू आपको अच्छे से कट करना है। आसपास के कंपोनेंट लूज कांटेक्ट नहीं होने चाहिए या मिसिंग नहीं होने चाहिए, अदरवाइज सी पी यू आपका लो बूटिंग में चला जाएगा और ये सेट हमारा ऑन नहीं होगा, या कभी ऑन भी हो जाए तो ग्राफिक वगैरह चला जाएगा। तो ध्यान रखिए, अभी इस मॉडल में तो आसपास में ज़्यादा कंपोनेंट नहीं है, काफ़ी स्पेस है, लेकिन दूसरे मॉडल्स में आपको कंपोनेंट बहुत पास में लगे होते हैं और ग्लू कट करने के समय आपके वो कंपोनेंट लूज कांटेक्ट हो जाते हैं पी सी बी से, जिस कारण कुछ और इशू बन जाएंगे आपके हैंडसेट में और आप ये समझेंगे कि मेरा सी पी यू सही से रिबॉल होकर नहीं लगा है, और फिर आप दोबारा उसको निकाल के लगाएंगे, फिर आपका काम ऐसे में बढ़ जाएगा। तो ये चीज़ को ध्यान में रखिए, छोटा सा ट्रिक टेक्निक है बट बहुत ही पावरफुल टेक्निक है। तो ग्लू कट कर लेने के बाद अब हम सी पी यू को लिफ्ट करेंगे और C P U lifter handle use करेंगे, ये वाला हैंडल यूज़ करेंगे जैसे आप देख पा रहे होंगे। तो हीट रखेंगे यहाँ पर तीन सौ साठ के आसपास और एयर रखेंगे तीन से चार के बीच में। Eight fifty seven D W plus S M D में यूज़ कर रहा हूँ यहाँ पर। सी पी यू को अच्छे से पूरा हीट करना है और हीट करने के बाद बॉल जब बाहर आने लगेंगे इसके, उस टाइम पे आपको यहाँ लेफ़्ट साइड से इस हैंडल को, लिफ्टर को सी पी यू में नीचे अंडर डाल करके सी पी यू को उठा लेना है।
तो पहले हीट करना होगा आपको, अदरवाइज़ नीचे के ट्रैक डैमेज हो जाएंगे। तो जहाँ पे हम आधा सीपीयू पहले गर्म कर लेंगे अच्छे से सामने साइड, फिर पीछे साइड भी थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का सा हम हीट करते रहेंगे। नोज़ल हमारा घूमते रहना चाहिए, एक जगह पर हमको नोज़ल नहीं रोकना है फ्रेंड्स, जैसे कि आपको दिख पा रहा होगा। और ग्लू जो है वो सारा का सारा पीसीबी में रह जाएगा, आईसी में कुछ कम ग्लू रहेगा, बट दोनों भी आपको अच्छे से क्लीन करना है। सीपीयू भी क्लीन करना है, पीसीबी भी क्लीन करना है। ग्लू जब तक रहेगा आपका हैंडसेट ऑन नहीं होगा। अगर आपको हैंड स्किल सीखनी है, black pasted white pasted C P U कैसे करना है, डबल डेकर सीपीयू कैसे करना है, तो आप हमारा टेन डेज़ का एक एडवांस कोर्स होता है। ये देख सकते हैं बॉल बाहर आ रहे हैं, बॉल आने पर हम सीपीयू को लिफ्ट कर लेंगे। ये देख सकते हैं बहुत ईजिली हमने सीपीयू लिफ्ट कर लिया है। तो टेन डेज़ के कोर्स में हम लाइव आपके ही हाथ से सारा कुछ काम सिखाते हैं। अब आप सोचेंगे कि दस दिन में ये कैसे हो जाएगा। दोस्तों अगर हम इजी ट्रिक और टेक्निक आपको बताते हैं तो दस दिन में हो जाएगा। अगर हम आपको सही ट्रिक नहीं बताएंगे तो दस महीने में भी करना मुश्किल हो जाएगा आपको। तो बिठा के रखना हमारा मकसद नहीं होता है। स्टूडेंट को कम समय में ईजी वे में बहुत ही नॉलेज स्टूडेंट को मिल जाए, उनका हैंड स्किल अच्छा हो जाए, ये हमारी हमेशा से कोशिश रही है। तो आपको अगर फॉल्ट फाइंडिंग सीखनी है तो उसके लिए दस महीने में भी कम पड़ेंगे, लेकिन हैंड स्किल के लिए दस दिन बहुत होते हैं फ्रेंड्स। आठ आठ घंटे जब हम प्रैक्टिस कराते हैं तो बहुत ईजिली आप ये काम कर सकते हैं। इसलिए हम छः महीने फॉल्ट फाइंडिंग का कोर्स देते हैं, जो कि एप्लीकेशन के थ्रू, ताकि स्टूडेंट उसको देख देख कर बार बार देखें और देख कर सीखें। और इतना लेवल पे आपको मिलेगा, पूरा एडवांस लेवल पे आपको मिलेगा, बेसिक से कंपोनेंट, सेक्शंस, स्कीमेटिक की knowledge, shorting, leakage, live videos मिलेंगे आपको। सारा कुछ आपको ऑनलाइन कोर्स में मिलता है जिसमें सारे वीडियोस होते हैं। तो यहाँ पे फ्रेंड्स आप देख सकते हैं, सबसे पहले पीसीबी क्लीन कर लेंगे क्योंकि बोर्ड गर्म होता है, तो जब बोर्ड हीट होता है उसी टाइम पे आपको सारा सीपीयू क्लीन कर लेना है। तो यहाँ पे डिसोल्डर वायर करेंगे। स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस है। अगर ये वीडियो को आप अच्छे से देखेंगे एक से दो बार, आप भी सीपीयू को क्लीन करके लगा सकते हैं। सारा चीज़ एयर हीट मैंने बताई है आपको, सब कुछ बताया है। तो यहाँ पे डिसोल्डर वायर करेंगे, बोर्ड क्लीन करेंगे, बोर्ड क्लीन करने के बाद सीपीयू क्लीन करेंगे, उसके बाद हम रिवॉल्व करके लगाएंगे। अगर आपको हमारे और भी सॉल्यूशंस के वीडियोस देखना चाहते हैं तो नीचे वीडियोस के डिस्क्रिप्शन में जाइए, काफ़ी सारे वीडियोस हैं।
स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस हम बताते हैं वीडियो के अंदर, क्योंकि मेरे वीडियो में हाइड नहीं होता है कुछ भी। जो भी बता रहा हूँ मैं आपको सारा का सारा एयर हीट के साथ आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ ताकि आपका काम हंड्रेड परसेंट सक्सेस हो। यहाँ पे हम सी पी यू क्लीन कर लिए हैं और अच्छे से क्लीन करना है फ्रेंड्स। अगर आपको और ग्लू दिखता है तो और ग्लू एक बार आप फिर से ग्लू रिमूव करें, क्योंकि थोड़ा बहुत भी ग्लू अगर बीच में रह जाता है तो सी पी यू अच्छे से लगेगा नहीं आपका, फिर आपको रिवॉल्विंग अगेन करनी होगी। तो क्लीनिंग में हमेशा से मैं कहता हूँ कि क्लीनिंग में टाइम लीजिए। आईसी लगाना निकालना दो मिनट का काम है, बट क्लीनिंग करना ही मेन इंपॉर्टेंट है। अच्छे से क्लीन करना है आपको। ये साइड ग्लू आप लोग छोड़ देते हैं और सी पी यू उसी पे जाके बैठ जाता है और नीचे बॉल टच नहीं होते हैं प्रॉपर, या बीच में कहीं कहीं ग्लू रह जाता है जिस कारण आपका सी पी यू प्रॉपर नहीं बैठता है। तो क्लीनिंग में आपको टाइम लेना है और लगाने निकालना बहुत ही कम समय में है आपको। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सारा ग्लू रिमूव हो रहा है। तो फ्रेंड्स, ऑनलाइन ट्रेनिंग स्टार्ट करने का रीज़न यही है कि स्टूडेंट को अपना दुकान बंद करके कहीं और जाकर एक एक महीना बैठने का ज़रूरत ना पड़े और दोबारा से जो क्वेश्चंस वो करते हैं बार बार क्लास के अंदर, तो वो सोचते हैं कि मैं कहीं हाईलाइट तो नहीं हो जाऊं, कहीं टीचर गुस्सा तो नहीं होंगे, डांटेंगे तो नहीं, एक से चार बार पूछ लूँगा, तो आप क्वेश्चन कर भी नहीं पाते हैं। इसलिए ऑनलाइन जूम मीटिंग के थ्रू हमारी क्लास होती है, जो कि क्वेश्चन आंसर की ही क्लास होती है। आप दस बार पूछ सकते हैं। और दो चीज़ है, आपको प्रॉब्लम है तो उसका वीडियो आपको टॉपिक एप्लीकेशन में मिल जाएगा, सारा स्कीमेटिक के थ्रू और प्रैक्टिकल दोनों चीज़ मैं आपको बताता हूँ। जो भी आपके क्वेश्चन होते हैं, क्वेरीज होते हैं, तो इसमें आप बहुत अच्छे से आपका डाउट्स क्लियर हो सकते हैं कि फॉल्ट फाइंडिंग कैसे करनी है, डेड मोबाइल को कहाँ से स्टार्ट करें, चेकिंग, वी पी एच लाइन की शॉर्टिंग कैसे हटाए या सेकेंडरी शॉर्टिंग कैसे हटाए, लो लीकेज है उसको कैसे बनाए, लो बूटिंग है, सी पी यू ड्राई सोल्ड हो चुका है या सी पी यू शॉर्ट हो चुका है, पावर हटाए कि सी पी यू हटाए, दोनों में से किस पे काम करें, ऐसे कंफ्यूज हो जाते हैं। काफ़ी सारे क्वेश्चंस होते हैं आपके, low charging, fake charging, slow charging में क्या चेक करें, सब कुछ कर हो चुके होते हैं आप, फिर भी आपसे कुछ ना कुछ रह जाता है। तो मैं जो बेसिक से लेकर मतलब स्टेप वन से लेकर स्टेप टेन तक सारी चीज़ें बताता हूँ, जिसके अंदर आपका सारा कुछ कवर होता है। प्रैक्टिकली ही क्लास होती है, इस कारण आपका क्लियरली हो जाता है डाउट्स। और एक से चार बार आप वीडियो देखेंगे तो सारा सोल्यूशन आपको उसमें मिल जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं सी पी यू को एक और बार डिसोल्डर वायर से मैंने क्लीन किया है ताकि बचा कुचा ग्लू जो है वो भी आहिस्ता से मतलब सारा कुछ रिमूव हो जाए। तो यहाँ पे प्रोसेस सारा बता रहा हूँ, वीडियो फास्ट फॉरवर्ड नहीं किया हूँ ताकि आप लोग इससे सीखें कि स्टेप क्या है। फास्ट फॉरवर्ड में आपको रिजल्ट तो दिख जाएगा बट सीखने कुछ नहीं मिलेगा आपको। बीच बीच में टिप्स एंड ट्रिक्स भी बता रहा हूँ आपको, तो वीडियो स्किप ना करें और वीडियो पूरा देखें।
तो यहाँ पर सी पी यू क्लीन करेंगे। C P U clean board P C B हमारा अच्छी तरह से क्लीन हो चुका है, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे। अभी हम जो जो क्लॉथ से भी साफ़ कर लेते हैं। क्लॉथ या आप ईयरबड्स का इस्तेमाल करके पी सी बी को अच्छे से क्लीन कर सकते हैं। थोड़ा सा ग्लू मुझे और भी लग रहा है तो मैं इसे भी क्लीन कर लूँगा, ताकि बाद में मैं एक बार में सी पी यू बिठाऊँ तो अच्छे से वो लग जाए और हमारा प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाए। तो ये सब हैंड स्किल का काम होता है फ्रेंड्स। इसमें देख सकते हैं आप कोई भी ट्रैक डैमेज नहीं हुआ है, एन सी प्रिंट भी डैमेज नहीं हुए है, क्योंकि हमने इसे बहुत ही नरम हाथों से ओपन कर लिया है। ऑनलाइन क्लास के बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, क्योंकि उसमें मैं डी एस ओ की भी पूरी ट्रेनिंग देता हूँ। डी एस ओ से कैसे चेकिंग करनी है सारी चीज़ें, नेटवर्क सेक्शन में डी एस ओ का क्या काम है, लाइट सेक्शन में डी एस ओ का क्या इस्तेमाल कर सकते हैं, ग्राफिक में क्या इस्तेमाल कर सकते हैं, ऑडियो, रिंगर, क्रिस्टल और सी पी यू पावर सही है कि नहीं है, चार्जिंग ऐसी सही है कि नहीं है। डी एस ओ से भी हम बहुत सारी चीज़ें चेक कर सकते हैं। तो सिग्नल लाइन्स हमारे I two C clock data वगैरह आप चेक कर सकते हैं। तो डी एस ओ का भी मैंने सारा एक पूरा फोल्डर रखा है जिसमें आपको सारे डी एस ओ के वीडियोस मिलेंगे। अगर आपको डी एस ओ प्रॉपर चलाने नहीं आती है, I two C proper checking करने नहीं आ रहा है, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं मेरा ऑनलाइन कोर्स। मोबाइल वापस जा रहे हैं आपके, बना नहीं पा रहे हैं, कस्टमर का सेट वापस जा रहा है, आपको समझ नहीं आ रहा है कि कहाँ जाए, इतने सारे इंस्टीट्यूट है, ऑनलाइन जाए कि ऑफलाइन जाए। तो दोस्तों मेरा क्लास ज्वाइन करके देखिए आप, five days money back guarantee भी आपको दूंगा मैं। अगर अच्छा ना लगे तो रिटर्न पैसा आपका ले सकते हैं। तो मेरा कोर्स ज्वाइन करिए और सीखिए अच्छे से प्रॉपर वे में, क्योंकि हम हर रोज़ काम करते हैं और आपको बहुत अच्छे से सोल्यूशन दे पाएंगे कि मार्केट में काउंटर प्रॉब्लम्स क्या आ रही है, काउंटर पे क्या प्रॉब्लम आ रहा है। क्योंकि दोस्तों इंस्टीट्यूट सिर्फ नहीं है हमारा, ट्रेनिंग के साथ साथ रिपेयरिंग सर्विस सेंटर भी है, जहां पे हम प्रैक्टिस हर रोज़ करते हैं, हर रोज़ एक नया फॉल्ट देखते हैं और उसको रिपेयर करने की कोशिश करते हैं, और जो सॉल्यूशंस होते हैं वही स्टूडेंट के साथ शेयर करते हैं। रटा रटाया हुआ ज्ञान या फिर सुना सुनाया हुआ ज्ञान नहीं है फ्रेंड्स हमारे पास। दस साल से ज़्यादा ट्रेनिंग देते हुए हो, हमारा समय हो चुका है इसमें। सर्किट डायग्राम की नॉलेज दस साल से ज़्यादा है। हैंड स्किल की बात करें तो पंद्रह से बीस साल हो चुके हैं काम करते हुए। काफ़ी सारे स्टूडेंट हैं, पंद्रह सौ से ज़्यादा स्टूडेंट इंडिया इंडिया के बाहर हमारे काम कर रहे हैं। तो इस लेवल पे आपको ट्रेनिंग मिलेगा, दोबारा कहीं और से सीखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि हमारा सपोर्ट, हमारा साथ आपके साथ हमेशा होता है।
तो बाकी रही बात आपके रिज़ल्ट की, वो आप पोस्ट देख सकते हैं हमारे स्टूडेंट्स के, जो हम फेसबुक या यूट्यूब पे डालते हैं या फिर व्हाट्सअप स्टेटस पे डालते हैं। हर रोज़ जो स्टूडेंट काम कर रहे हैं उन्हीं के पोस्ट आपको देखने मिलते हैं। तो यहाँ पे सी पी यू को अच्छे से क्लीन करना है। रिवर्स ग्यारह नंबर की ब्लेड मैं यूज़ कर रहा हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हैं। आप ग्लू रिमूव के लिए बहुत सारे टूल्स आते हैं, कोई भी एक यूज़ कर सकते हैं। बेंड ब्लेड भी यूज़ कर सकते हैं आप, जो सी पी यू लिफ्ट करने के लिए यूज़ किया जाता है ज़्यादातर। तो सी पी यू क्लीन हो जाए तो इसे साफ़ करेंगे अच्छे से और रिबॉल कर लेंगे और रिबॉल करके फिक्स करेंगे। वीडियो पूरा एंड तक देखिए, बिल्कुल स्किप ना करें। अगर आपको अच्छे से सीखना है, स्टेप सारे सीखना है तो स्टेप्स देख सकते हैं, एक एक प्रोसेस मैंने बताया है। सी पी यू को फ्लक्स डालेंगे, एक बार डिसोल्डर करेंगे, एक से दो बार ये प्रोसेस करना है, सी पी यू आपका क्लीन हो जाएगा। नर्म हाथों से करना है, ताकत नहीं लगाना है, फोर्स नहीं लगाना है। सी पी यू के अंदर के गोले जो है वो आपस में शॉर्ट नहीं करने हैं आपको, फिर आपका काम बढ़ जाएगा। बहुत सारे मैंने देखे हैं मार्केट में जो सेट आते हैं, जो नए टेक्नीशियन काम करते हैं, प्रॉपर नॉलेज नहीं होती है, यूट्यूब पे वीडियो देखते हैं और बोर्ड डैमेज कर देते हैं, कई सारी प्रिंटर डैमेज हो जाती है और सी पी यू में जो बॉल है वो आपस में मिला देते हैं, शॉर्ट कर देते हैं या सी पी यू को ब्लेड से घिस करके उसे डैमेज कर देते हैं। दोस्तों अगर प्रॉपर नॉलेज नहीं है, अगर आप देख देख कर काम करोगे तो यही होगा। कहीं भी जाइए, किसी एक अच्छे टीचर के साथ, एक गुरु के साथ रह करके सारा काम सीखिए, जो आपको सही चीज़ सही वे में सिखा सके। बाकी आपकी मर्ज़ी है। हमारे पास आना चाहते हैं तो हम पांच स्टूडेंट लेते हैं महीने में और पर्सनल ट्रेनिंग देते हैं उनको अपने साथ रख करके। पाँच दिन के अंदर आप बहुत ही अच्छे से फोर जी फाइव जी का सी पी यू ईजिली आप डाल लेते हैं, निकाल करके क्लीन करके। और दस से पंद्रह दिन के अंदर आप ब्लैक पेस्टेड, डुअल डेकर ये सब कुछ कर लेते हैं। ओनली हैंड स्किल भी अगर आपको सीखनी है तो ज्वाइन कर सकते हैं आप मेरा ऑफलाइन क्लास। और सिर्फ और सिर्फ सर्किट डायग्राम फॉल्ट फाइंडिंग सीखनी है तो ऑनलाइन कोर्स में आपको सब कुछ मिलेगा। जी हाँ फ्रेंड्स, सब कुछ मिलेगा। जितना कुछ मोबाइल के अंदर आपको चेकिंग के लिए चाहिए वो सारी चीज़ जो इंडिया के अंदर है वो सब कुछ आपको मिलेगा ऑनलाइन कोर्स में। कोई आपको कमी नहीं रहेगी, उसमें सारा कुछ मिलेगा और दोबारा किसी और से कुछ पूछने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। चाहे वोल्टेज डिवाइडर हो या चाहे स्पेशल नॉलेज हो या स्पेशल टिप्स एंड ट्रिक्स हो जो सालों का एक्सपीरियंस है, या फिर लेटेस्ट से लेटेस्ट मॉडल का सर्किट है, वो सब कुछ मिलेगा आपको। जितने भी फॉल्ट है सब कुछ आप रिपेयर कर पाएंगे, क्योंकि आपके पास जो हो जाएगी इस कोर्स के बाद नॉलेज जो हो जाएगी वो आपकी एडवांस नॉलेज रहेगी और आप मार्केट के जो सेट है आप रिपेयर करेंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, जो काम वापस जा रहा है दूसरे दुकानदारों से उसको आप रिपेयर कर सकते हैं, क्योंकि आपका नॉलेज अगर बढ़ गया, हैंड स्किल अच्छा हो गया तो आप हंड्रेड परसेंट आप सेट को रिपेयर कर सकते हैं।
तो सी पी यू अच्छे से क्लीन करेंगे और अच्छे से क्लीन हो जाए तो रिवॉल्व करेंगे। साफ़ अच्छे से करना है, जैसे मैं बार बार बता रहा हूँ क्लीनिंग प्रोसेस, क्योंकि हम क्लीनिंग प्रोसेस पे बहुत ज़्यादा ध्यान देते हैं फ्रेंड्स। जैसे मैंने पहले भी बताया आपको, ये वन टाइम क्लीन हो, वन टाइम में आपका काम सक्सेस हो, तो आप क्लीन अच्छे से करिए, टाइम लीजिए क्लीन करने में। इस हैंडसेट को रिपेयर करने के थाउजेंड टू फिफ्टीन हंड्रेड मिलते हैं आपको, और ये काम आप बीस मिनट के अंदर आप कर सकते हैं। जैसे मैंने वीडियो आपको पच्चीस मिनट का वीडियो मैंने बताया है, आप बीस मिनट के अंदर, पंद्रह मिनट के अंदर ये सी पी यू कर सकते हैं, अगर आपका हैंड स्किल अगर अच्छा है। नहीं है तो आप हमसे आकर कांटेक्ट करें, हमसे मिले, आपका हैंड स्किल भी अच्छे से बना देंगे, आपकी नॉलेज भी काफ़ी बेटर हो जाएगी। थोड़ा सा ग्लू यहाँ पे दिख रहा है मुझे, मैं इसे साफ़ कर लेता हूँ ताकि अभी जब रिबॉल करूँ तो मेरा जो पी पी डी है वो जाकर प्रॉपर बॉल के साथ कनेक्ट हो। अदरवाइज़ जो पी पी डी है वो एयर में ही रहेगा, स्टेंसिल में ही फंसा रहेगा और सी पी यू में प्रॉपर कनेक्ट नहीं हो पाएगा, तो फिर आपका सेट ऑन भी नहीं होगा ऐसे में। तो चलिए अच्छे से क्लीन होने के बाद रिवॉल्व कर लेंगे और रिवॉल्व करके फिक्स करेंगे। और जैसे आपको पता है रिवॉल्विंग के लिए स्टेंसिल की ज़रूरत पड़ती है, एक ट्वीज़र की, और पी पी डी अप्लाई करेंगे अप्लायर के साथ और फिर हीट देंगे। हीट आपको तीन सौ बीस या फिर तीन सौ के आसपास हीट देनी है रिवॉल्व करने के लिए, जैसे आप जानते हैं। सबसे पहले स्टेंसिल को अच्छे से साफ़ कर लेंगे, क्योंकि उसमें भी कभी कभार बॉल फंसे होते हैं, जिस कारण वो कचरा वगैरह डस्ट वगैरह होता है और हमारा पी पी डी जो है फिर प्रॉपर सी पी यू तक पहुंच नहीं पाता है, फिर इसमें आपका टाइम वेस्ट हो जाएगा। चलिए सी पी यू को रिवॉल्व कर लेंगे, रिवॉल्व करके क्लीन करेंगे, क्लीन करके पी सी बी में माउंट करेंगे, लगा देंगे, लगा करके चेक करेंगे। तो स्टेंसिल मैच कर लेंगे, ट्वीज़र से पकड़ेंगे, पी पी डी अप्लाई करेंगे, पी पी डी अप्लाई करके बोर्ड मतलब क्लीन कर देंगे क्लॉथ से और फिर हीट करेंगे तो हमारे सारे बॉल इस तरीके से बन जाएंगे। थोड़ा सा फ्लक्स डालेंगे और हीट करेंगे ताकि ये ब्लैक पेस्टेड सी पी यू है, फ्लक्स डालने से नीचे बॉल अच्छे से पकड़ लेते हैं। ये देख सकते हैं हमारा सी पी यू यहाँ पर रिवॉल्व अच्छे से हो चुका है, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे। सफाई के साथ काम करेंगे, हंड्रेड परसेंट आपका सेट ऑन भी होगा। चलिए बोर्ड को एक बार थोड़ा सा क्लीन कर लेता हूँ मैं यहाँ पर ईयरबड से या फिर क्लॉथ वगैरह से आप उसको साफ़ कर लें। थोड़ा सा डस्ट मुझे ऊपर के साइड लग रहा है तो मैं सी पी यू का जितना प्लेस है उतना प्लेस को एक बार अच्छे से साफ़ कर लेता हूँ। और साफ़ करने के बाद हम फ्लक्स अप्लाई करेंगे। अप्लाई करने के बाद सी पी यू लगा लेंगे और लगा करके चेक करेंगे कि हमारा हैंडसेट ऑन होता है कि नहीं होता है। तो फ्लक्स लगाएंगे और हीट जो लगती है तीन सौ पचास और एयर लगती है तीन के आसपास। एयर हीट दोनों मैंने सारा कुछ बताया है। इसमें डिज़ाइन देखना है आपको, इसमें रिवर्स सी पी यू लगता है, उल्टा लगता है, जैसे पता ही होगा आपको। तो सी पी यू लगा लेंगे, थोड़ा सा पहले फ्लक्स डालेंगे और फ्लक्स सारा जितना सी पी यू का एरिया है उतना एरिया में अच्छे से आपको लगा देना है। और चलिए अभी हम सी पी यू को सेट कर लेंगे, फिक्स कर लेंगे। तो देख सकते हैं इस तरह से आपको सी पी यू को मैच करना। ऊपर का जो कॉर्नर पे येलो मार्क दिख रहा है वहाँ पे आपको ले जा करके सी पी यू को सेट कर देना है। लेफ्ट साइड में भी येलो मार्क है, उसके साथ प्रॉपरली कनेक्ट कर देना है सी पी यू को। और जब प्रॉपरली मैच हो जाए तो बस आपको हीट देनी है और सी पी यू को अच्छे से फिक्स कर देना है। तो चलिए सी पी यू फिक्स कर लेते हैं। हीट और एयर मैंने बता दी है आपको, तीन सौ पचास हीट और एयर रखेंगे तीन पे और सी पी यू फिक्स कर लेंगे। और सी पी यू फिक्स होने के बाद थोड़ा सा टच करके आपको चेक करना है सही से बैठा है कि नहीं। कभी कभार सी पी यू प्रॉपर ना बैठने के कारण सेट हमारा लो बूटिंग में चला जाता है या C P U internally ball and short हो जाती है तो हाई बूटिंग में चला जाता है। तो ध्यान से आपको काम करना है। आपके हे हीट और एयर टेम्परेचर क्या है आपके रूम में, कितना कूल में काम, ए सी में काम कर रहे हैं, कैसा काम कर रहा है, उसके हिसाब से सेट करिए आप। मैं ये एवरेज टेम्परेचर बताया हूँ हीट और एयर का, तो आपके रूम के हिसाब से आप काम कर सकते हैं। तो चलिए सी पी यू यहाँ पे लगा लिए हैं। अभी हम सेट को पी सी बी कूल होने के बाद ऑन करेंगे और ऑन करके चेक करेंगे। देख सकते हैं सी पी यू यहाँ पे बैठ चुका है। बस हमारा काम हो गया, इतना ही हमको काम करना था। वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक करिए, शेयर करिए, नीचे अपना प्यारा सा कमेंट ज़रूर दें क्या टॉपिक पे आप वीडियो देखना चाहते हैं। और आप सबका तहे दिल से thanks कहना चाहूँगा हमारे वीडियोस देखने के लिए। और हमारे वीडियोस को थोड़ा अपने पर्सनल ग्रुप्स में, सोशल मीडिया और व्हाट्सएप प्लेटफॉर्म पे थोड़ा सा शेयर करिए ताकि दूसरे टेक्नीशियन भाइयों तक ये नॉलेज पहुँचे, क्योंकि हमारे जो वीडियोस होते हैं उतना दूर पहुँच नहीं पाते हैं सभी के पास। आप लोगों की हेल्प चाहिए, एक दो ग्रुप्स में ज़रूर सेंड कर दीजिए ताकि दूसरा टेक्नीशियन भाई भी फ्री की नॉलेज ले करके कुछ ना कुछ सीखते रहें, क्योंकि हमारे चैनल पर सॉल्यूशंस के काफ़ी सारे वीडियोस आते रहते हैं। हमारे वीडियोस जो होते हैं फ्रेंड्स लाइव काउंटर प्रॉब्लम्स होते हैं दुकान के, और इंस्टीट्यूट में अभी जो वीडियोस चल रहे हैं वो पूरे बैच में एक वीडियो जो कि पता नहीं किस तरीके से उसको रिपेयर किया जा रहा है। बाकी चलिए कोई बात नहीं, तो चलिए पीसीबी को फिक्स कर लेंगे और उसको देखते हैं हमारा हैंडसेट ऑन होता है या नहीं। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें और ऑनलाइन कोर्स ज्वाइन करना है तो रात से आज रात साढ़े नौ से क्लास है ऑनलाइन, आप ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं वीडियो के एंड में। Thank you very much.